चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Latakti Lashe. राज कॉमिक्स की दोस्तों अच्छी कहानी लगी, इसलिए आपको सुना रहा हूँ, ध्यान से सुनना। एक दिन राजा विक्रम विक्रम राज के राज दरबार में महामंत्री सुरसेन कह रहे थे, यह इंसान नहीं शैतान है महाराज। जमीन के एक छोटे से टुकड़े पर अपना प्रभुत्व जमाने के लिए वीर सिंह ने अपने भाई की बेदर्दी के अपने भाई को बेदर्दी के साथ मार डाला। खेत पर कार्य कर रहे कई व्यक्ति इस हादसे के गवाह हैं महाराज। तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना वीर सिंह? मैंने हत्या की है महाराज, मैं कबूल करता हूँ। हाँ, हमने अपनी आंखों से खून होते देखा है। हत्यारे को हत्यारे को दंड दो। राजा विक्रमराज ने उसे मृत्यु दंड सुनाते हुए कहा, कल उसी जगह इसे फांसी पर लटका जाए जहां इसने अपने भाई की हत्या की थी। अगले दिन वीर सिंह की फांसी देखने के लिए सारा गांव ही मानो उमड़ पड़ा था। हत्यारा वीर सिंह मुर्दाबाद। तभी महाराज भी वहां पहुंचे। राजा विक्रमराज जिंदाबाद। विक्रमराज का आदेश पाते ही जल्लाद ने वीर सिंह को फांसी लगा दी। हत्यारा वीर सिंह मुर्दाबाद। और यह राज्य में दी जाने वाली प्रथम फांसी की सजा थी, जिसने राजा विक्रम राज के मन में रक्त बलि सी मचा दी। वीर सिंह की ओर संकेत करते हुए वे दुखी मन से बोले, वीर सिंह को न चाहते हुए भी हमें फांसी या दंड देना पड़ा, क्योंकि उसका अपराध मानवीय था। किंतु हम इस राज्य में दूसरी फांसी नहीं चाहते। मुझे उम्मीद है कि प्रजा राज्य से अपराध समाप्त करने में हमें पूरा सहयोग देगी। बस हमें यही कहना था। अगले दिन दरबार की कार्यवाही आरंभ की जाए महामंत्री। जो आज्ञा महाराज। यह कल्लू चोर है महाराज। कल कल रात चोरी करते हुए सिपाहियों ने इसे रंगे हाथों पकड़ा है। इसे उसी वृक्ष पर फांसी दे दी जाए जहां कल एक अपराधी को फांसी पर चढ़ाया गया था। यह सुनते ही न केवल महामंत्री बल्कि बल्कि प्रत्येक सभासद हतप्रभ रह गया। महाराज, चोरी के लिए मृत्यु दंड नहीं होना चाहिए, इसे कोई दूसरा कड़ा दंड दीजिए। महाराज, यह न्यायोचित नहीं है। हमें न्याय मत सिखाइए मंत्री जी, हमारा फैसला अटल है। सिपाहियों, इसे उसी वृक्ष पर फांसी दे दी जाए। जय जो आज्ञा महाराज। यह सुनते ही कल्लू चोर बुरी तरह गिड़गिड़ा उठा। रहम महाराज, मेरे बच्चे भूख से बिलख रहे थे, इसलिए मैंने चोरी की, मुझे क्षमा कर दीजिए, अपना फैसला वापस ले लीजिए, यह अन्याय है अन्याय है महाराज। ले जाओ इसे। राजा का हृदय न पसीजा और कल्लू चोर को सरेआम फांसी दे दी गई। आश्चर्य, कल तक तो महाराज फांसी के विरुद्ध थे और, और आज यह तो इस बेचारे पर जुल्म हुआ। मैं इसे जानता हूँ, यह पेशेवर चोर नहीं है। इसके बीवी बच्चे सचमुच भूख से बिलख रहे हैं। वे बेचारे तो यह भी नहीं जानते जानते कि उनकी दुनिया अंधेरी हो चुकी है। चोरी की सज़ा मृत्युदंड नहीं होनी चाहिए थी। वीर सिंह की लाश भी महाराज के आदेशानुसार वृक्ष से उतारी नहीं गई थी।
उस दिन के, उस दिन के बाद से राजा विक्रम का यही क्रम बन गया। महाराज, इसने इस वर्ष का लगान अदा नहीं किया। गुस्ताखी माफ करे महाराज, मैं अगली बार सारा लगान इसे उसी वृक्ष पर फांसी दे दो। किसान को भी फांसी पर लटका दिया गया। छोटी सी गलती की सजा भी राजा विक्रम के दरबार में फांसी की सजा बन गई। इसे फांसी दे दो। रानी रूपवती भी राजा विक्रम के न्याय को देखकर हैरान थी। उफ महाराज, इतने कठोर हृदय हो जाएंगे यह मैंने कभी नहीं सोचा था। उसी रात महल के पिछवाड़े से एक काली छाया निकली। वह काली छाया गांव के उस वृक्ष के निकट पहुंची जहां कई लाशें लटक रही थी। अचानक उस छाया ने कुछ मंत्रों का जाप किया। देखते देखते वहां कई परछाइयां सी दिखाई दी। हाँ हाँ, मेरी गुलाम आत्मा, देखो इस वृक्ष पर लटकी ताजी लाशों को। जाओ और जितना चाहो रक्त निचोड़ लो। हाँ हाँ। काली छाया का संकेत पाकर सभी परछाइयां चमगादड़ों के समान वृक्ष पर लटकी लाशों से चिपक गई और उनका रक्त पीने लगी। चपर चपर। हाँ हाँ, अपनी आत्मा को शक्तिशाली बनाकर मैं दुनिया का सबसे शक्तिशाली आदमी बनूंगा, जिससे सब भयभीत होंगे। हाँ हाँ। फिर कुछ देर बाद वह काली छाया महल की ओर लौट पड़ी। उधर राजा विक्रम की न्याय प्रक्रिया देख प्रजा में संतोष फैल रहा था। भाइयों, यह हमारे महाराज को एकाएक क्या हो गया है? समझ में नहीं आता कि एक ही रात में महाराज का हृदय इतना कठोर कैसे हो गया। यह तो हम सब के साथ नाइंसाफी है। हमें महाराज के पास चलकर उन्हें उनके कर्तव्य बोध का एहसान एहसास कराना होगा। हाँ हाँ। नगरवासी एकत्रित होकर महल के द्वार पर पहुंचे। हमें न्याय दो, जुल्म बंद करो, मनमानी नहीं चलेगी। यह शोर कैसा महामंत्री? आपकी दंड प्रक्रिया पर प्रजा संतोष प्रकट कर रही है महाराज। ओह, राजा के राजा की दंड प्रक्रिया पर आवाज उठाना भी अपराध है। इन सबको फांसी लगा दो, जाओ, यह हमारा हुक्म है। ले, लेकिन महाराज, हमारे आदेश की अवहेलना मत करो महामंत्री। राजा की क्रोधित आंखें देखकर महामंत्री चुपचाप वहां से चले गए। यह उचित नहीं है महाराज, प्रजा बगावत कर देगी, हमें परवाह नहीं। और फिर राजा के आदेश पर नारे लगा रही भीड़ पर सेनापति दुर्जन सिंह के नेतृत्व में सिपाहियों ने हमला कर दिया। सबको गिरफ्तार कर लो। हाय मरा उफ, इनमें से एक भी बचकर न जाने पाए। गिरफ्तार कर लो सबको और ले चलो फांसी स्थल पर। मृत्यु के नाम से गांववासियों में भय की लहर दौड़ गई। भागो, यह राजा पागल हो गया, सबको मरवा देगा। कुछ उस, उस भगदड़ का लाभ उठाकर भागने में सफल हो गए और बहुत से गांववासी बंदी बना लिए गए। ले चलो इन्हें और चढ़ा दो फांसी पर। उफ, ओ छोड़ो, छोड़ दो मुझे। उधर नगर उधर नगर में मौत का तांडव आरंभ होने जा रहा था। उधर महल में, वो कौन है यह दुष्ट छनाक? सेनापति महामंत्री, देखो कौन है यह गुस्ताख।
इधर महल के मुख्य द्वार से तबाही पर आरंभ हो चुकी थी। मुख्य द्वार धू धू कर जल उठा। अरे आग आग! पहरेदार अभी आग लगने का कारण भी समझ नहीं पाए थे कि अचानक एक हवाई घोड़ा वहाँ प्रकट हुआ और उसका सवार कहर बनकर पहरे पर तैनात सैनिकों पर टूट पड़ा। आ हाय मरा! पलक झपकते उसने कई पहरेदारों को मौत के घाट उतार दिया। बिजली किसी तेज़ी के साथ तलवारें चलाता हुआ वह आगे बढ़ता रहा। तब तक सिपाही भी वहाँ आ पहुँचा। उसने गरज कर आदेश दिया। तब तक सेनापति भी वहाँ पहुँचा। उसने गरज कर आदेश दिया, पकड़ो इस धूर्त को, जीत पकड़ो। सैनिकों ने उसे रोकने की भरपूर चेष्टा की, परंतु वे असफल रहे। उफ, आ। सेनापति स्वयं भी उसे रोक न पाया। टप टप, धड़ाक। और अपने सामने खड़े साक्षात शैतान रूपी घुड़सवार को देखकर राजा विक्रमराज तलवार निकाल कर गरजे, गुस्ताख, तेरी यह हिम्मत, तू यहाँ तक आ पहुँचा। अमर सिंह तो यमलोक तक भी तेरा पीछा नहीं छोड़ेगा, प्यारे राजा। आँखों से शोले बरसाते उस युवक का नाम ही अमर सिंह था। अमर सिंह के मुँह से इतना सुनते राजा विक्रम क्रोध से गरजते हुए घुड़सवार की ओर लपके, हम तुम्हें जीत नहीं छोड़ेंगे गुस्ताख लड़के। दूसरे पल दोनों की तलवारें टकरा गई। अचानक अमर सिंह ने एक झटका दिया, ओ मेरे निर्दोष पिता को फांसी पर लटका देने वाले राक्षस, आज मैं तेरा भी वही हाल करूँगा। लेकिन इससे पूर्व कि अमर सिंह अमर सिंह कुछ करता, एक फंदा उसके गले में आ पड़ा। वो यह क्या? तभी एक और फंदा अमर सिंह के गले में आ पड़ा। यह देखते ही राजा विक्रम गरजे, इसे तुरंत मौत के घाट उतार दो। राजा का आदेश सुनकर रानी रूपमती ने कहा, नहीं महाराज, इसे भी इसके पिता के पास ही फांसी पर लटकाने का आदेश दीजिए। ऐसा ही करो सेनापति, दूर करो इसे हमारी निगाहों के सामने से। और कुछ ही देर बाद वे उसे बेदर्दी के साथ खींचते हुए फांसी स्थल की ओर ले जाने लगे। आ उफ। लेकिन अभी वे कुछ ही दूर पहुँचे होंगे कि अचानक एक नकाबपोश उन पर टूट पड़ा। वो यह कौन है? अरे! अभी उन सैनिकों में से कोई कुछ समझ भी नहीं पाया था कि वह नकाबपोश मौत बनकर उन पर टूट पड़ा। खनाक! आ! बिजली के समान चमकती तलवार से वह सैनिकों को गाजर मूली के समान काटता चला गया। आई हाय मरा! आ! कुछ ही देर में उसने सभी सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया और बुरी तरह घायल व बेहोश हो चुके अमर सिंह को उठाकर नकाबपोश ने घोड़ा एक तरफ दौड़ा दिया। और फिर जब उसे होश आया तो उसने शव को एक खंडर में उसी नकाबपोश के सामने पाया। ओ तुम मेरा परिचय जानना चाहते हो बहादुर युवक? यह देखो। महारानी जी, आप इस रूप में राज्य की भलाई के लिए मुझे यह वेश धारण करना पड़ा है। मैं समझा नहीं महारानी जी।
एक राजा जब अपना कर्तव्य भूलकर हिंसा का पुजारी बन जाए तो वह राजा कहलाने के योग्य नहीं रह जाता। हमारी निर्दोष प्रजा पर महाराज या कहे कि महाराज के रूप में शैतान का अत्याचार बढ़ रहा है। हमें इस जुल्म के खिलाफ जंग छेड़नी होगी। और इस जंग की शुरुआत के लिए मुझे तुम जैसे जाबाज युवक की तलाश थी, जो आज महल में पूरी हुई। इसलिए मैंने तुम्हें फांसी देने को कहा था ताकि ताकि राह ही में मैं तुम्हें घुड़ मैं तुम्हें घुड़सवार अपने दल में शामिल कर सकूँ। तुम्हारी मदद से अपनी राह भटक गए राजा को सबक सिखा सकूँ। बोलो युवक, क्या तुम यह जंग लड़ने के लिए तैयार हो? मैं अपने प्राणों की बाजी लगा दूँगा महारानी जी, और फिर उस दुष्ट से मुझे अपने पिता की मौत का बदला भी तो लेना है। शाबाश, मुझे तुमसे इसी जवाब की जवाब की उपेक्षा उपेक्षा थी। आओ मेरे साथ। तभी रानी के वफादार सैनिक वहाँ आ पहुँचे। ये सभी हमारे वफादार सैनिक अमर सिंह, जिनके साथ मिलकर सबसे पहले हमें निर्दोष नगरवासियों को फांसी लगने से बचाना है। तो फिर शीघ्रता कीजिए महारानी जी, पहले ही महाराज कई निर्दोष लोगों को फांसी पर चढ़ा चुके हैं। और फिर रानी रूपमती व अमर सिंह के नेतृत्व में सेना फांसी स्थल की ओर चल पड़ी। मुझे क्षमा करना महाराज, मेरी जंग आपसे नहीं, आपकी हिंसक हो चली प्रवृत्ति से है, जो सारी मानवता के लिए संकट बन गई है। उधर राजा विक्रम सिंह की सनक के शिकार व्यक्तियों की संख्या इतनी बढ़ चुकी थी कि फांसी देने के लिए एक वृक्ष की शाखाएँ कम पड़ गई थी। लेकिन राजा का कठोर आदेश था कि गाँव के कई वृक्ष भयानक मौत का रूप ले चुके थे। मदद कर भगवान, हे प्रभु, हमारी रक्षा कर प्रभु, राजा को सद्बुद्धि दे ईश्वर। ठीक इसी पल रानी रूपमती के दल ने राजा के सैनिकों पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण करो, निर्दोष लोगों की हत्या नहीं होने देंगे। अरे रानी जी, मारो मारो। युद्ध छिड़ गया घनाक। राजा के मुट्ठी भर सैनिकों को तुरंत मौत के घाट उतार दिया गया। गांववासियों को स्वतंत्र कर दिया गया। हम आपके लिए भगवान, आप हमारे लिए भगवान बनकर आई हैं रानी जी। लेकिन आपको इस रूप में देखकर हैरानी हो रही है। यह सुनकर अमर सिंह कह उठा, यह समय इन सब बातों का नहीं है भाइयों, जंग छिड़ चुकी है। आप लोग भी दुष्ट राजा के खिलाफ जंग में हमारा साथ दो, अन्यथा यह पूरा नगर ही वर्षों का शमशान बन जाएगा। चलो, हमें वर्षों पर लटके इन भाइयों की मौत का बदला लेना है। हम तैयार है तो फिर बढ़ो राजमहल की ओर, लेकिन ध्यान रहे, शिकार राजा विक्रम राज है, किसी निर्दोष का रक्त न बहे। फिर देखते देखते रानी रूपमती व अमर सिंह के नेतृत्व में एक बड़ी सेना के रूप में लोगों ने महल पर चढ़ाई कर दी। अचानक हुए आक्रमण से पहरेदार भी घबराकर भाग खड़े हुए। जान बचानी है तो भागो, शैतान की बोटी बोटी काट डालो। रानी जी स्वयं अपनी सेना के साथ है। इधर एक कक्ष में राजा विक्रमराज, हाँ हाँ, अब जल्दी पूरे नगर को वृक्षों के कब्रिस्तान में बदल दूँगा।
उसी क्षण हड़बड़ाए से एक सैनिक ने वहाँ प्रवेश किया और बोला, गजब हो गया महाराज, महारानी ने, महारानी जी ने अपनी सेना और अमर सिंह के साथ मिलकर महल पर चढ़ाई कर दी है। महामंत्री व सेनापति भी उनका साथ दे रहे हैं। क्या महारानी जी ने? तभी हवा के झोंके के समान महारानी व अमर सिंह कक्ष में दाखिल हुए। कक्ष में पहुँचते उसने पहुँचते सबने उसे चारों ओर से घेर लिया। अमर सिंह गुर्राया, हत्यारे अपने शैतान को याद कर कर ले, जिसका तू गुलाम बन चुका है और मरने के लिए तैयार हो जा। वो तुम सब मेरे खिलाफ हो गए हो, लेकिन तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। यह सुनते ही अमर सिंह ने आगे बढ़कर तलवार का भरपूर वार राजा विक्रमराज पर कर दिया। अरे कहाँ गया? ठीक उसी क्षण राजा एकदम से अदृश्य हो गया हो गया था। तभी एक कटास गूंज उठा। हा हा, मूर्ख लड़के, मुझे मारना इतना आसान, उतना आसान नहीं जितना तूने समझा है। आहा, बलि कब देखो कि मैं कैसे तड़पा तड़पा कर तुम सबको समाप्त करता हूँ। हा हा। अचानक कक्ष की दीवार पर लटकी तलवार हवा में नाचने लगी। अमर सिंह बचो! हवा में तैरती तलवार ने अमर सिंह पर वार किया, परंतु अमर सिंह ने उस, उसके वार को अपनी तलवार पर रोक लिया। तलवार पुनः उस पर झपटी। ओ आ हा हा, यह तो कोई बहुत बड़ा जादूगर भी लगता है। अचानक एक भाला सनसनाता हुआ सैनिक की ओर लपका और सैनिक का एक बाजू काटता हुआ निकल गया। आई खचाक! अचानक कई फंदे हवा में प्रकट हुए और सैनिकों की गर्दनों में फंस गए। मौत के उस तांडव के पश्चात राजा विक्रम का स्वर वहाँ गूंज उठा। इस समय तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ, लेकिन फिर शीघ्र ही लौटूँगा और तब पूरे नगर को कब्रिस्तान बना दूँगा। हा हा, आ उफ, बचाओ। कक्ष में रखा एक पलंग तेजी के साथ ऊपर उठा। राजा के इस प्रकार एकाएक वहाँ से अदृश्य हो जाने पर सब अतरब से खड़े रह गए। अचानक अमर सिंह कह उठा, यह सब क्या चक्कर है महारानी जी, मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि महाराज एकाएक ये दर्शक कैसे हो गए। मुझे तो इसमें कोई गहरा रहस्य लगता है महारानी जी। लेकिन यह रहस्य है कैसा? महामंत्री जी, कहीं सेनापति किसी, कहीं महाराज किसी विपत्ति में तो नहीं फंसे हुए हैं। भगवान ही जानता कि हकीकत क्या है। हमें इस रहस्य का पता लगाना होगा और इसके लिए महाराज को ढूंढना आवश्यक है। हूँ महारानी जी, आप मुझे आज्ञा दे, मैं महाराज को खोज कर एक एक रहस्य पर से पर्दा उठाऊँगा। तुम बहादुर हो युवक, और इस समय हमें तुम्हारी मदद की आवश्यकता भी है। तो फिर मैं इस गुप्त द्वार से ही अपनी खोज का कार्य आरंभ कर, करना चाहता हूँ, लेकिन तुम अकेले? आप फिक्र न करें महारानी जी, मेरी, मेरे साथ सच्चाई व ईश्वर है जिसकी सदा विजय होती है। अब मुझे आज्ञा दीजिए। महामंत्री और महारानी रूपमती से आज्ञा लेकर अमर सिंह उस गुप्त द्वार में प्रवेश कर गया। उधर राजा विक्रम सिंह, जो कि असल में एक जादूगर काल भग, काल भगत था, महल से निकलकर अपने गढ़ में पहुँच चुका था। उसके सम्मुख कई ऐसे राक्षस खड़े थे जिन जिनका निर्माण उसने चट्टानों से किया था और जिनमें वे जिनमें अब प्राण फूकने बाकी थे।
मेरी गुलाम आत्माओं, मैंने तुम्हें इंसानी रक्त पिलाकर शक्तिशाली बनाया है। अब तुम इन चट्टानी पुतलों को जीवित करके इंसानी वस्तुओं को शमशान भूमि में बदल दो और एक एक इंसान के शरीर से रक्त निचोड़ लो। हा हा। ठीक, और उसी वक्त मानो आंधिया सी चलने लगी। उधर बहुत देर तक सुरंग में चलने के पश्चात अमर सिंह जब बाहर निकला तो उसने शव को एक चट्टानी इलाके में खड़ा पाया। अब यहीं से मैं उसकी खोज आरंभ करता हूँ। मगर अभी वह एक ही कदम आगे बढ़ा होगा कि अचानक किसी ने उसका रास्ता रोक लिया। उफ, यह क्या बला है घर। और सामने खड़े धरा राक्षस को देखकर उसके होश उड़ गए। उसे देखते ही धरा राक्षस उस पर झपटा। हे प्रभु, यह तो चट्टानों से बना प्रतीत होता है। अमर सिंह छलांग लगाकर धरा राक्षस की पकड़ से बच निकला, लेकिन अभी वह उठ भी न पाया था कि धरा राक्षस ने उसे कुचलने के लिए अपना पाँव आगे बढ़ा दिया। गर, ओफ। इसी के साथ अमर सिंह ने तलवार निकालकर उसके पाँव पर वार कर दिया, लेकिन टनाक, इस फौलादी राक्षस से मैं इस तलवार की मदद से नहीं निपट सकता। धरा राक्षस उसकी ओर बढ़ रहा था। अचानक कुछ सोचकर उसने एक चट्टानी पहाड़ी पर चढ़ना आरंभ कर दिया। अगर मैं इस, इसके हाथ लग गया तो ये मुझे मच्छर की तरह पीस डालेगा। भागो प्यारे। धरा राक्षस लगातार उसके पीछे था। वो वह ऊपर ही आ रहा है। धरा राक्षस ऊपर पहुंचकर उसकी ओर बढ़ा। गर। इस बार जैसे ही धरा राक्षस उस पर झपटा, अमर सिंह उछलकर एक तरफ़ हट गया और गर रा, शुक्र है जान बच गई। धरा राक्षस सैकड़ों हाथ गहरी खाई में गिरता चला गया। फिर वह वापस पलटा और अचानक ज़मीन पर पड़े निशानों को देखकर वह चौंक पड़ा। अरे यह राक्षस तो उस भारी भरकम राक्षस के, अरे यह निशान तो उस भारी भरकम राक्षस के पाँव के हैं। इसका मतलब इन विशाल लोग, इन निशानों का पीछा करके मैं उस जादूगर तक पहुँच सकता हूँ। उधर नगर में अचानक आतंक व खौफ फैल गया। बचाओ, आ गर, भागो आ, उस उस, इस आतंक व खौफ का कारण थे वे धरा राक्षस, जो अपने सामने पड़ने वाले प्रत्येक व्यक्ति को गेहूँ के दाने के समान पीसते चले जा रहे थे। आई, भागो, ये राक्षस सबको मार डालेंगे। लोग अपने प्राण बचाने के लिए जिधर मुँह हुआ भागे चले गए। उधर जादूगर काल भगत राजा विक्रम राज के सम्मुख खड़ा विजयी स्वर में कह रहा था, देखा विक्रम राज, मेरा कहा न मानकर तूने कितने कष्ट सहे हैं। एक राजा के लिए अपनी प्रजा पर जुल्म करना और उन्हें कारण फांसी पर लटका देने से बेहतर है यह कष्ट सहना। और तू यही चाहता था कि मैं तेरी गुलाम आत्मा को लहू पिलाने के लिए निर्दोष व्यक्तियों को वर्षों पर टांग दूँ।
वह तो तुम्हारे रूप में मैं अब भी कर कर चुका हूँ और अब मेरे राक्षस तुम्हारे नगर को शमशान बना रहे हैं। हाँ हाँ नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और तुम्हारी प्रजा मेरे राक्षसों का मुकाबला नहीं कर सकती, क्योंकि जब तक मैं जीवित हूँ वे नहीं मर सकते। और मुझे मारना तो दूर, यहाँ पहुँचने की भी कोई सोच नहीं सकता। हाँ नहीं। और राजा विक्रमराज, अब तू भी मरने के लिए तैयार हो जा, क्योंकि मैंने अभी तक तुझे इसलिए जीवित रख रख, रख छोड़ा था ताकि दिखा सकूँ कि तेरे इनकार के बाद भी मैं यह कार्य आसानी से कर सकता हूँ। हा हा नहीं। यह सुनते राजा विक्रमराज क्रोध से पागल हो उठे। तू अपने मकसद में कभी सफल नहीं होगा दुष्ट, अब तुझे ऐसा हरगिज नहीं करने, हम तुझे ऐसा हरगिज नहीं करने देंगे। हा हा। राजा विक्रमराज ने सभा को स्वतंत्र करने की भरपूर चेष्टा की। हे प्रभु, मेरी इतनी कठिन परीक्षा न ले, मुझे शक्ति दे प्रभु, ताकि मैं इस दुष्ट को इसके किए की सजा दे सकूँ। तभी जादूगर काल भगत अपनी तलवार लेकर उसकी ओर बढ़ा, लेकिन अभी वार करने के लिए उसने तलवार उठाई थी कि एक पत्थर उसके सिर से आ टकरा। तड़ाक! आ! कौन है गुस्ताख? कड़ाक! उसी पल राजा विक्रम भी अपनी संपूर्ण शक्ति जुटाकर सभा को स्वतंत्र कराने में सफल हो गए। कड़ाक! जादूगर काल भगत के पुकारने पर अमर सिंह सामने आ खड़ा हुआ। यह मैं हूँ दुष्ट शैतान, महाराज के रूप में तूने बहुत जुल्म कर लिए, अब मरने के लिए तैयार हो जा। हाँ हाँ चलो अच्छा हुआ, अब तुम भी अपने महाराज के साथ ही मरोगे। कहने के साथ ही जादूगर ने अपनी तलवार पर छलांग लगा दी, किंतु अभी वह उसे उठा भी न पाया था कि अमर सिंह द्वारा फेंका गया पत्थर और राजा विक्रमराज द्वारा घुमाई गई जंजीरों के वार शैतान के सिर पाँव पर पाँव पर हुए। खनाक! आ! और जा, अचानक जादूगर काल भगत अदृश्य हो गया। हाँ हाँ उस समय तो मेरा देव हाँ हाँ उस समय तो मेरा देव पूजा का समय हो रहा था, इसलिए महल में मैंने तुम्हें जीवित छोड़ दिया था, मगर अब तुम में से कोई नहीं बचेगा। हाँ हाँ। जमीन पर पड़ी तलवार अचानक हवा में उठ गई और राजा विक्रमराज पर झपटी। महाराज बचिए! ओ! राजा विक्रमराज ने दोनों कलाइयों पर लिपटी जंजीर हवा में घुमा दी। हवा में नाचती तलवार दोनों पर प्रहार करने लगी। ठनाक ठाक! इस प्रकार तो यह हमें मार डालेगा। अचानक अमर चौंक पड़ा। यह खून के निशान कैसे हो? यह वही खून है जो पत्थर लगने से उस जादूगर के शरीर से बह रहा है। वहां खून बह रहा है, इसका मतलब जिधर से निशान जिधर से निशान बने समझो यही वह शैतान उपस्थित है और निशान बने समझो वही वह शैतान उपस्थित है और और निशाना साध कर अमर सिंह ने नुकीला पत्थर जादूगर की ओर उछाल फेंका। परिणाम स्वरूप एक तेज चीख वह वहां गूंज उठी। खच! आह!
दूसरे पल जादूगर काल भगत ज़मीन पर पड़ा नज़र आया। यह तो बेहोश हो गया है। पत्थर की चोट ने इसकी सारी शक्ति छीन ली है। इसे उठाकर फांसी के वृक्ष के पास ले चलना होगा। कल प्रजा के सामने हम इसे भी वही मौत देंगे, जो यह शैतान हमारी विशेष प्रजा को दिया करता था। अमर सिंह ने उसके बेहोश शरीर को अपने कंधे पर उठा लिया। फिर जब महल में पहुंचकर अमर सिंह ने सारी हकीकत बयान की तो रानी आँखों में आँसू लिए कह उठी, ओ महाराज, मैं न जाने आपके विषय में क्या क्या सोच गई थी। मुझे क्षमा करे महाराज। क्षमा कैसी महारानी, तुम्हारी जगह हम होते तो वही करते जो तुमने किया, हमें तुम पर नाज है। फिर महाराज ने अपनी कहानी सुनाते हुए कहा, जिस दिन हमने वीर सिंह को फांसी दी, उसी रात राजकुमार काल भगत हमसे गुप्त रूप में मिला और बोला, राजा विक्रमराज, मुझे कुछ ताज़ा लाशों की ज़रूरत है, जो मैं कहूँ वही करो, वरना परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहो। मेरे इनकार करने पर तब यह काम मैं स्वयं करूँगा, यह देखो। मेरा रूप धारण करने के पश्चात उसने मुझे बंदी बना लिया। न जाने मेरी प्रजा पर वह राक्षस क्या जुल्म कर रहा होगा। और उसके बाद की कहानी तो आप सब लोग जानते ही हैं। उफ, इतना बड़ा धोखा। खैर, बुराई का अंत बुराई होता है। फिर अगले दिन सरेआम जादूगर काल भगत को वृक्ष पर फांसी दे दी गई। साथ ही राजा विक्रम राज बोले, भाइयों, यह हमारे राज्य में दी जाने वाली अंतिम फांसी है। आज के बाद राज्य में कोई फांसी नहीं होगी। राजा विक्रम राज जिंदाबाद। आज मेरे पिता की आत्मा को शांति मिली होगी। उसके बाद वृक्षों पर लटकी लाशों का अंतिम संस्कार स्वयं महाराज की देखरेख में हुआ और फिर राज्य में कभी कोई फांसी न दी गई। समाप्त दोस्तों, अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।